नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, आए जानते हैं मूली के फाइदे और नुकसान के बारे में मूली के पांच फाइदे फाइदा नमब एक, पाचन में सहायक, मूली में फाइबर होता है, जो पाचन तंत्र को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है और कब से रहत दिलाता है फाइदा नमब दो, विटामिन सी का अच्छा स्रोथ, मूली में विटामिन सी होता है, जो इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है और शरीर में एंटियोक्सीडेंस की मात्रा बढ़ाता है फाइदा नमब तीन, वजल घटाने में मददगार, मूली कैलोरी में कम और फाइबर में अधिक होती है, जिससे यह वजल घटाने के लिए एक अच्छा विकल्प है फाइदा नमब चार, डिटॉक्सिफिकेशन, मूली शरीर से विशात पदार्थों को निकालने में मदद करती है, जिससे लीवा और किद्नी को स्वस्थ बनाए रखने में सहायता मिलती है फाइदा नमब पाँच, हाई ब्लड प्रेश नियंतरित, मूली में पोटेशियम की मौजूदगी से यह ब्लड प्रेश को नियंतरित करने में मदद करती है मूली के पांच नुकसान पहला नुकसान, थाइरोइड की समस्या मूली अधिक मात्रा में खाने से थाइरोइड ग्रंथी पर नकारात्मक प्रभाव पर सकता है जिससे थाइरोइड की समस्याइं बढ़ सकती है दूसरा नुकसान, पेट में गैस या एसिडिटी मूली का अधिक सेवन कुछ लोगों को पेट में गैस, एसिड़िटी या अपच की समस्या दे सकता है तीसरा नुकसान, लंबे समय तक खाने पर नुकसान, मूली को लंबे समय तक और अधिक मात्रा में खाने से शरीर में पानी की कमी हो सकती है क्योंकि यह मूत्रवर्धक डायुरेटिक होती है चौथा नुकसान, गर्भावस्था में सावधानी, गर्भावती महिलाओं को मूली के अत्यदिक सेवन से बचना चाहिए क्योंकि यह पेट की समस्याई या अलजी उत्पन कर सकती है पान्चवा नुकसान, तवचा पर अलजी, कुछ लोगों को मूली से अलजी हो सकती है जिससे तवचा पर खुजली, लाल चकत्ते या सूजन हो सकती है धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें